Hello friends, welcome my channel journey of study. तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करते हैं CLASS-10 में chapter 1 real number exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर चलेगा। तो क्वेश्चन नंबर 2 रीड करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में हमसे क्या कहा गया है तो आइए देखते हैं। Find the LCM and HCF of the following pairs. ये कहा गया है भाई जो आपको पेयर दिया हुआ है यहाँ पर उसका आपको एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करना है। ठीक है भाई, intersection and verify LCM and HCF is equal to product of the two numbers, और वेरीफाई करना है कि एलसीएम इंटू जो एचसीएफ आपका आएगा ना, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर ही वही आना चाहिए। तो किस तरीके से करना है स्टार्ट करते हैं बच्चों। देखो सबसे पहले आपको यहाँ पे 26 का लेना पड़ेगा एलसीएम। तो 2 से बच्चों ये जाएगा 13 टाइम, अब 13 से जाएगा 1 टाइम। एलसीएम सभी को लेना आता होगा। अब 91 को करेंगे तो 91 देखो 7 से जाएगा, क्योंकि 7 1 जा 7, 7 3 जा 21 होगा। डिवाइड करके आप देखना इसको, और 13 1 जा 13। तो देखो बच्चों अब आपको इस तरीके से यहाँ पे लिखना है फैक्टर्स ऑफ 26। तो 26 के फैक्टर आए 2 मल्टीप्लाई 13। अब यहाँ पे इसी तरीके से हम दोबारा से लिखेंगे फैक्टर्स ऑफ 91, तो कितने आए 7 मल्टीप्लाई 13। यहाँ पे लिखेंगे हम एचसीएफ। देखो बच्चों एचसीएफ क्या होता है, एक ऐसा नंबर जो दोनों का मल्टीपल हो, दोनों का, देखना ध्यान से भाई 13 है, 13 26 का ही मल्टीपल है, 13 91 का भी है, तो यहाँ पे क्या है कॉमन फैक्टर है इसका। भाई 26 का भी 13 फैक्टर है और 91 का भी है, तो कॉमन फैक्टर हुआ। तो जिसको मैं बंद कर रहा हूँ देखो वही आपका क्या है एचसीएफ है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 13। ऐसा मल्टीपल, ऐसा फैक्टर जो दोनों डिजिट का होता है, दोनों का होता है, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं एचसीएफ बोलते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे एलसीएम की। तो एलसीएम देखो यहाँ पे एलसीएम क्या कहता है, एलसीएम ये कहता है कि जो आपका कॉमन फैक्टर आया वो तो आएगा ही आएगा भाई, वो तो वन टाइम आएगा ही। 13 13 दोनों में था ना, कॉमन था, एक बार तो वो लिख लिया। अब साइड में जो भी नंबर बचे हुए हैं उनको भी लिखते हैं, ये आपका हो जाता है एलसीएम। 13 टू या 26, 26 की 7 से करना 182 आएगा बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन ने हमसे क्या कहा था, क्वेश्चन ने हमसे ये कहा था कि भाई एलसीएम और एचसीएफ बताओ। एलसीएम मैंने आपको ये दिखा दिया निकाल के, 182, एचसीएफ निकाल दिया हमने 13। अब हम करते हैं आगे की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन ने हमसे आगे कहा है कि इतना करने के बाद LCM into HCF is equal to product of two number, ये आपको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले मैंने इधर वाली लाइन को पकड़ा जो हमारे पास दी है एलसीएम इंटू एचसीएफ। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे एलसीएम हमने कितना निकाला है 182 मल्टीप्लाई और एचसीएफ हमने निकाला है कितना 13। आप इसकी मल्टीप्लाई करके देखना बच्चों 2 3 6, एलसीएम इंटू एचसीएफ 2 3 6 6 आने के बाद अब देखो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर।
तो बच्चों मैं आपको एक बात बता दूं, प्रोडक्ट ऑफ जो टू नंबर है वो भी आपका यही आना चाहिए, जब तो इक्वल होगा। तो हम यहाँ पे लिखें भाई प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, वो कौन से नंबर है जिनका हमें प्रोडक्ट करना है, तो आप देख सकते हो 26 और 91, ये है वो दो नंबर। तो 26 इंटू नाइन्टी वन, यानी कि आप मल्टीप्लाई करो कितना आएगा 2366। तो हमसे क्वेश्चन ने क्या कहा था भाई, एलसीएम इंटू एचसीएफ जो है आपका is equal to equal आना चाहिए product of the two numbers. तो देखो एलसीएम इंटू एचसीएफ भी 2366 आ गया और प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स भी 2366 आ गया। तो क्वेश्चन नंबर टू का वन पार्ट आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से ध्यान लगा के अगर आप देखो तो आपको समझ में आएगा। स्टार्ट करेंगे बच्चों सेकंड पार्ट में। देखो हमें दिया हुआ है five one zero and ninety two. तो मैंने आपको बताया कि भाई सबसे पहले हमको जो है ना भाई सबसे पहले हमको इसका एलसीएम लेना है। तो टू से डिवाइड करोगे टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, फिर से टू फाइव जा टेन, टू से नहीं जाएगा, अब ये जाएगा थ्री से, थ्री एट या ट्वेंटी फोर, थ्री फाइव या फिफ्टीन, और अब ये बच्चों जाएगा फाइव से सेवनटीन टाइम, सेवनटीन से जाएगा वन टाइम। तो ये हो तो फैक्टर हो जाते हैं फाइव वन जीरो के। अब आते हैं नाइन्टी टू का एलसीएम लेंगे हम, टू फोर जा एट और टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री। ये हमने यहाँ पे इसके बच्चों मतलब फैक्टर कर दिए हैं। अब हम लिखेंगे यहाँ पे, देखो मैंने आपको बताया था इस तरीके से आपको लिखना होता है कि भाई फैक्टर्स ऑफ फाइव वन जीरो, तो two multiply three multiply five multiply seven. फिर से लिखो factors of ninety two, two multiply two multiply twenty three. अब हम यहाँ पे लिखेंगे नीचे एच सी एफ। तो बच्चों मैंने आपको बताया एच सी एफ वो नंबर होगा यहाँ पे जो दोनों का मल्टीपल होगा, दोनों का फैक्टर होगा। देखो ध्यान से, अब ये टू फाइव वन जीरो का भी फैक्टर है, टू नाइन टू का भी है, और हम क्या देख रहे हैं कि दोनों में जो सेम जो आ रहा है कॉमन वो टू आ रहा है, बस ये वाला ओनली। कहने को तो यहाँ पर भी टू है बट ऊपर नहीं है, कहने को यहाँ पे थ्री है पर नीचे नहीं है, तो ऐसे सभी नंबर अलग अलग हैं। तो ऐसा नंबर जो दोनों में आ रहा हो, तो देखो एच सी एफ हो गया इसका टू। के बाद अब एलसीएम हम निकालते हैं। देखो एलसीएम में मैंने आपको बताया था कि भाई एक जो मतलब दोनों में जो कॉमन होता है नंबर वो तो आता ही आता है, और फिर साइड में जो भी ये नंबर बचे हुए हैं ना ये भी आएंगे। तो लिखने का तरीका देखो, छोटा यहाँ पे टू है, टू लिखो, उसके बाद फिर थ्री लिखो, फिर फाइव लिखो, सेवन लिखो, और फिर क्या लिखो ट्वेंटी थ्री। थोड़ा सिस्टम से लिखते हैं इस तरीके से हम। अब हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, आप मल्टीप्लाई करके देखना two three four six zero आएगा। मल्टीप्लाई आपको सभी को करनी आती है, मल्टीप्लाई करके देखना two three comma four six zero आपका आ जाएगा। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। उन्होंने हमसे कहा था कि भाई आपको एलसीएम इंटू एचसीएफ निकालना है। देखो ये बोला है ना यहाँ पे, तो निकाल देते हैं हम। एलसीएम कितना आया हमारे पास, एलसीएम हमारे पास आया है टू थ्री फोर सिक्स जीरो, और एचसीएफ कितना आया बच्चों हमारे पास टू। इनकी मल्टीप्लाई करो जीरो, टू सिक्स जा ट्वेल्व का टू कैरी गया वन, टू फोर जा एट वन नाइन, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, ये इतना आ गया। अब हम क्या निकालेंगे, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर निकालेंगे। तो देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ उसको is equal to का साइन लगा के प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, समझ जाना ठीक है बच्चों।
राइटिंग थोड़ी परेशान करती है बट कोई नहीं, जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दो। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वही वो दो नंबर कौन से जिनका हम प्रोडक्ट कर रहे हैं, वो दो नंबर हमारे पास है five one zero multiply ninety two. फटाफट से हम इसके इंटू करके देखते हैं, देखते हैं क्या ये जो निकल के आया हमारे पास, क्या ये भी यही आएगा। तो जीरो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, जीरो नाइन वन जा नाइन, नाइन फाइव जा forty five, zero two nine four six, यही आ रहा है बच्चों, फोर सिक्स नाइन टू जीरो। तो उम्मीद करूंगा इसका सेकंड पार्ट भी आपको समझ में आया होगा। अगर कोई परेशानी फिर भी आपको आ रही है तो वीडियो को बैक करके एक बार देखिए, आपको क्लियर समझ में आएगा और अच्छे से क्वेश्चन करिए। इसका थर्ड पार्ट बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं। थर्ड पार्ट बच्चों हम स्टार्ट करते हैं, तो आ जाओ थर्ड पार्ट देखेंगे। हमको three three six and five four को सोल्व करना है, जो भी ऊपर क्वेश्चन दिया हुआ है। मैंने आपको क्या बताया कि भाई सबसे पहले आपको इसका लेना है एलसीएम। एलसीएम सभी को लेना आता है, टू से डिवाइड करो, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ये क्या आ गया सेवन वन जा सेवन। अब हम लेंगे बच्चों फाइव फोर का एलसीएम, तो देखेंगे टू से ट्वेंटी सेवन टाइम जाएगा, थ्री से नाइन टाइम जाएगा, थ्री से थ्री टाइम जाएगा और थ्री से जाएगा वन टाइम। बस अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से लिख देते हैं हम, थोड़ा सा ऊपर लिखेंगे। यहाँ पे देखो factors of three three six, two multiply two multiply two multiply two multiply three multiply seven, factors of fifty four, two multiply three multiply three multiply three. S C F निकालेंगे बच्चों। मैंने आपको बताया कि एच सी एफ क्या होगा। एच सी एफ वो होता है जो दोनों में कॉमन होता है, तो दोनों में क्या आ रहा है कॉमन टू। एच सी एफ वो होता है दोनों में कॉमन, तो क्या आ रहा है देखो दोनों में थ्री आ रहा है यहाँ पे, तो टू थ्री कितना हो गया सिक्स हो गया। अच्छा देखो यहाँ पे थ्री का पेयर बन गया, टू का पेयर बन गया, ऐसे नंबर हैं दोनों के फैक्टर हैं, टू यहाँ पर दोनों का है, थ्री यहाँ पे दोनों का है, तो एक एक बार इसको लिख के टू थ्री जो हमने क्या कर दिया सिक्स। अब देखो यहाँ पे टू है बट नीचे नहीं है, नीचे थ्री है बट ऊपर नहीं है, ऊपर सेवन नीचे नहीं है, तो इस तरीके से हम यहाँ बोल सकते हैं कि इसका जो कॉमन फैक्टर है ओनली एक ये वाले टू है और एक ये वाला थ्री है, क्योंकि इनका पेयर बन गया। अब हम निकालेंगे इसका एलसीएम। एलसीएम में मैंने आपको बताया कि जो कॉमन आता है वो तो आपको लिखना ही लिखना है। अब साइड में आपको जो ऊपर बचा हुआ है टू टू टू, पहले ये लिख लेते हैं हम। इतना करने के बाद अब थ्री इंटू थ्री कर लेंगे, ठीक है, नीचे के थ्री भी यूज़ हो गए, ऊपर से सेवन भी लिख लो। अब हम करेंगे इसकी मल्टीप्लाई, तो देखो मल्टीप्लाई जो हम इसकी करेंगे बच्चों, टू थ्री या सिक्स, सिक्स टू या ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर, twenty four to जा फोर्टी एट, फोर्टी एट की थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, थ्री एट या ट्वेंटी फोर का फोर कैरी गया टू, वन फोर्टी फोर आ गया। अब ये देखो सेवन थ्री या ट्वेंटी वन हो जाएगा, तो वन फोर्टी फोर में ट्वेंटी वन की मल्टीप्लाई कर देंगे हम, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, ये आ गया थ्री जीरो टू फोर, ये आ गया बच्चों हमारा एलसीएम निकल गया, ठीक है। फर्स्ट हमसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, एलसीएम इंटू एचसीएफ निकालना है आपको, तो हम यहाँ पे एलसीएम इंटू एचसीएफ निकाल देंगे। Three zero two four LCM है आपका और एचसीएफ कितना आया नीचे देख सकते हो सिक्स आया एचसीएफ। तो नो इंटू कर दो, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर का फोर कैरी जाएगा two, six two twelve, twelve two fourteen का फोर कैरी गया वन, वन का वन, सिक्स थ्री या एटीन, यानी eighteen thousand one hundred forty four हमारे पास आ गया है। अब इसका क्या बचा है बच्चों, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। तो थोड़ा सा मैं ये नीचे का अभी रफ कर देता हूँ जिससे कि पूरा कंप्लीटली यहाँ पर ये हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे शॉर्ट में लिख देता हूँ प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। तो वो दो नंबर कौन से हैं जो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स हम निकाल रहे हैं, three three six and fifty four. तो three three six multiply fifty four, इन दोनों की आप मल्टीप्लाई करके देखना, मल्टीप्लाई करने पे इनका भी क्या आएगा आंसर, यही आएगा एटीन वन फोर फोर। तो हम यहाँ पे देखो बच्चों कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन में जो है ना पहले एलसीएम एचसीएफ निकालना था वो हम फाइंड कर देते हैं, फिर हमें एलसीएम इंटू एचसीएफ का जो मल्टीपल आएगा वो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, जो हमें ये दो नंबर दिए होते हैं ये दोनों इक्वल आने चाहिए। हमने हर बार एलसीएम इंटू एचसीएफ लेके चले, जो ये आता है वही हमारा क्या आता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, और हमारा क्वेश्चन क्या हो जाता है वेरीफाई हो जाता है। बहुत छोटा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इसमें, अगर आप ध्यान से वीडियोस को देखते हो तो मैं यही कहूँगा कि आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। हमारा जो चैनल है ये Journey of Study, इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और comment box में कमेंट करके बताते रहिए, जिससे कि मैं आपके लिए वीडियो फटाफट से बनाता रहूँ। पढ़ते रहिए बच्चों मन लगाकर और नोट करते रहिए।